नमस्कार, मैं हूं हनुमान गोयल और आप देख रहे हैं RAATH 24। आज हमारे साथ हैं कोटपूतली विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार Mukesh Goyal जी। मुकेश जी सामाजिक कार्य से जुड़े रहते हैं और इन्होंने जो रक्तमणि के तहत लोगों की जो सेवाएं की हैं और आज भारतीय जनता पार्टी ने उनका अपना उम्मीदवार बना के कोटपूतली के अंदर आज वो जो लोगों से मिल रहे हैं, हम उन्हीं से जानेंगे कि कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है आपको। गोयल साहब, पहले तो जो टिकट की जद्दोजहद थी, आपने एक सेमीफाइनल जीता है, अब फाइनल की मुका-, मुकाबला चलेगा, कैसा रिस्पॉन्स लग रहा है आपको कोटपूतली में?
सबसे पहले तो मैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश और केंद्रीय नेतृत्व का धन्यवाद दूंगा कि मुझ जैसे एक छोटे से कार्यकर्ता को इतनी बड़ी जिम्मेदारी देने की पार्टी ने सोची है और निश्चित रूप से यह जिम्मेदारी कोटपूतली के लोगों का स्नेह और प्यार मेरे साथ था, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने मुझे प्रत्याशी बनाया है। इसमें कोई शक नहीं है। जिस प्रकार कोटपूतली की 36 कौम मेरे साथ खड़ी हैं और मैं मानता हूं कि जिस प्रकार ये आप कह रहे हैं कि सेमीफाइनल मैंने जीता है तो फाइनल भी ये कोटपूतली ही जीतेगी। यह वास्तव में सेमीफाइनल मैंने नहीं जीता है, यह कोटपूतली ने जीता है और कोटपूतली ही फाइनल जीतेगी।
गोयल साहब, आप किन मुद्दों को लेकर के कोटपूतली में चुनाव लड़ रहे हैं, अपनी क्या बात रख रहे हैं लोगों के बीच में?
लोगों के बीच में मुझे कोई विशेष बात रखने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि मैं लोगों के परिवार का सदस्य हूँ, सभी लोगों के साथ दिन रात जुड़ा रहा हूँ और मेरा पिछला जितना भी समय समाज के बीच में बीता है उस पूरे समय से लोग परिचित हैं कि मैं किस प्रकार उन लोगों के आदेश को मानकर जन जनार्दन की सेवा में लगा रहता हूं और निश्चित रूप से मेरा पिछला कार्यकाल ही मेरे लिए आगे का सबसे बड़ा आधार है। और फिर भी हम सबकी इच्छा है कि कोटपूतली को जो गत 70 वर्षों में नहीं मिला वह सब आने वाले समय के अंदर हम अर्जित कर पाएँ। यहाँ के युवाओं को शिक्षा के लिए बाहर नहीं जाना पड़े, रोज़गार के लिए बाहर नहीं जाना पड़े, महिलाओं का मान सम्मान सुरक्षित रहे, उनके मान सम्मान की हम सब मिलकर के चिंता करें और वृद्ध बुजुर्गों का हम सबको आशीर्वाद बना रहे। एक बहुत ही अच्छा कोटपूतली और अच्छे वातावरण के साथ बने जैसी कल्पना सुराज के तहत यहाँ पर हुई है। निश्चित रूप से मैं मानता हूँ कि आने वाले समय के अंदर कोटपूतली बदलने वाला है। कोटपूतली के विभिन्न मुद्दे हैं जिन पर भी हम सब मिलकर के काम करेंगे। जैसे सबसे पहले कोटपूतली को जिला बनाने की मांग जो 60 वर्षों से चल रही है, मुझे लगता है, विश्वास है कि आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के अंदर भारतीय जनता पार्टी का ही प्रतिनिधित्व यहाँ से होगा और आने वाले समय में कोटपूतली जिला सुनिश्चित बनेगा। दूसरी मांग, कोटपूतली के सब लोग चाहते हैं कि शहर के अंदर सीवरेज की लाइन हो, यहाँ के अस्पताल के अंदर तमाम वो सुविधाएं हों, जब हाईवे पर होने वाले एक्सीडेंट को जयपुर पर रेफर ना करने पड़े, यहाँ पर एक जिला स्तरीय अस्पताल हो।
गोयल साहब, आपने कहा कि बह-, कोटपूतली की सबसे बड़ी, अ, मांग ये कि कोटपूतली जिला बने, सरकार आपकी थी, क्यों नहीं बना पाया?
जी।
आपको ध्यान होगा, पिछले जितने भी ज़िले बने हैं भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बनाए हैं और भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिला बनाने के लिए इस समय एक बेहतरीन प्रयास कर रही थी।
जी।
एक कमेटी का गठन किया, उस कमेटी की रिपोर्ट भी आ गई थी, लेकिन कुछ आपसी राजनीतिक आपस के दबाव थे जिनके कारण से जिलों की शायद घोषणा नहीं हो पाई होगी और आने वाले समय में जब सरकार पुनः भाजपा की बनेगी तो शायद जल्द ही, बहुत जल्द भाजपा ही घोषणा करेगी।
गोयल साहब, सरकार भाजपा की थी और कोटपूतली का विधायक कांग्रेस का था, क्या आपकी नज़र में कुछ विकास कार्य में गतिरोध उत्पन्न हुआ?
मैं ऐसा बिल्कुल नहीं मानता। राजस्थान की यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय वसुंधरा राजे जी ने राजस्थान की 200 विधानसभाओं में समग्र और समान रूप से विकास के कार्य किए हैं। गत पाँच वर्ष जब कांग्रेस का शासन था, गहलोत जी मुख्यमंत्री थे, उस समय यहाँ से संसदीय सचिव भी थे और हारे हुए विधायक जो वर्तमान में भी प्रत्याशी हैं वो भी थे। वो उन दोनों ने मिलकर भी पूरे कोटपूतली के अंदर बहुत न्यून कार्य करवाए। सारी सड़कें टूटी हुई थी, अस्पताल की दुर्दशा बुरी थी, शिक्षा के सारे मंदिर सारे फीके थे, वहाँ पर कोई विकास कार्य नहीं थे। लेकिन इन पाँच वर्षों के अंदर राजस्थान की मुख्यमंत्री जी ने कोटपूतली के अंदर साढ़े छः सौ करोड़ से ज़्यादा समान रूप से जो एक विधायक के क्षेत्र में होते हैं वो कराए।
जी गोयल साहब, जो अपने जयपुर ग्रामीण से सांसद हैं कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़, उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ विकास कार्य कराए हैं, क्या उसका फायदा आपको कोटपूतली में मिलेगा?
निसंदेह मैं मानता हूं कि जिस प्रकार उन्होंने सेना में अपनी सर्विस की और देश के लिए बाहर तक खेल कराए और पूरी निष्ठा के साथ उन्होंने इस क्षेत्र का विकास के कार्य किए हैं और पूरी आठ विधानसभाओं में समान रूप से और आगे <coughs> बढ़ाया है और कोटपूतली के अंदर विधायक नहीं होने के बावजूद भी तमाम वो सब विकास कार्य जो जनहित में थे, जिसमें मैं कहूँगा कि पावटा से नारेड़ा की एक 25 किलोमीटर की सड़क पिछले 10 वर्षों से बुरी तरह टूट गई थी। लोग ये कहते थे कि हमें पानी नहीं चाहिए, बिजली नहीं चाहिए, हमें केवल ये सड़क करा दीजिए, हमारे बच्चों के रिश्ते नहीं होते हैं, लोग शादियों में नहीं आते हैं। कारण था कि वह केवल 25 किलोमीटर की सड़क में किसी को 10 किलोमीटर भी जाना होता था तो 2 घंटे लगते थे। लेकिन वहाँ पर एक बेहतरीन सड़क जो एक हाईवे के माफिक है, सेंटर रोड फंड से बनी, अट्ठावन करोड़ का बजट आया, तिरपन करोड़ का एक टेंडर जारी हुआ और लास्ट में छियालीस करोड़ में ही वो सड़क लगभग संपन्न हुई।
गोयल साहब, आपने सड़कों का इतना जाल बिछाया या आपने पूरा गिनाया, लेकिन सर्विस लेन में दो दो फीट गहरे गड्ढे हैं एन एच आठ के ऊपर, दुकानदार धूल फाँकते हैं, वो क्यों नहीं ठीक हो पाई?
आपको ध्यान होगा कि 2008 में नेशनल हाईवे का काम शुरू हुआ था।
जी।
2014 में जब भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार बनी, लगभग छः वर्षों के अंतराल में उस हाईवे का काम तीन वर्ष में पूरा करना था उस कंपनी को। वह पीसी कंपनी जो नेताओं की, कांग्रेस के नेताओं की कंपनी थी, उसने पूरे इस हाईवे के अंदर पूरी जनता के पैसे को लूटा और छः वर्ष में भी उसका काम तीस प्रतिशत काम नहीं किया। और सरकार आने के बाद कर्नल साहब ने सबसे पहले कहा कि ये नेशनल हाईवे पूरे देश के लिए शर्मनाक स्थिति पर है और कांग्रेस की सरकार ने इसे बहुत ही बड़ा कांटों का ताज बना दिया, लेकिन मैं इस कांटों के ताज को ही पहन करके मैं काम करूंगा। और उन्होंने आने के बाद तमाम जो पेंडिंग फ्लाईओवर्स थे उनको बनाया और जनता चाहती थी कोटपुतली की इस फ्लाईओवर के निर्माण होने के बाद इसके दोनों तरफ सीसी रोड बने, वह सीसी रोड बनी, लेकिन कुछ दिक्कतें उस कंपनी की तरफ से ही थी। बार बार पीसीपीएल कंपनी ने उस काम को रोका और उस पर दबाव बनाकर माननीय नितिन गडकरी जी ने बेहतरीन दबाव कर्नल साहब के कारण बनाया और वह सड़क का काम तब जाकर के कहीं अस्सी नब्बे प्रतिशत तक पूरा हुआ।
गोयल साहब, इतने विकास कार्य आपने गिनाए, कोटपूतली के लिए आपका खास एजेंडा क्या रहेगा चुनाव जीतने के बाद में?
कोटपूतली में सब लोगों को लगे कि यहाँ पर हमने नेता नहीं, एक कार्यकर्ता को चुना है। हमने एक हमारा कार्यकर्ता, एक जनसेवक जिसे जनता ने नौकरी दी है, उनकी सेवा करने के लिए ऐसा एक माहौल बनाकर मिलकर काम करेंगे। इस कोटपूतली को जिला बनाने का प्राथमिक एजेंडा सबसे पहले है। उसके बाद कोटपूतली में एक सीवरेज लाइन, बीडीएम अस्पताल को जिला स्तरीय अस्पताल बनाना और सबसे एक बड़ा विषय है यहाँ पर कोटपूतली में पिछले दिनों भी एक बड़ा आंदोलन हुआ। यहाँ पर नेशनल हाईवे पर कुछ छोटे छोटे फ्लाईओवर्स और बनने चाहिए थे, या ये बहुत बड़ा फ्लाईओवर था दो किलोमीटर का जिसको छोटा बना दिया और बानसूर रोड का जो कट था जहाँ पर से फ्लाईओवर नहीं बनना ही इस कोटपूतली के लिए बड़ी शर्मनाक स्थिति होगी। और आश्चर्य का विषय, जो इस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे थे उन्होंने एक दिन भी इसकी चिंता नहीं की कि कोटपूतली के लोग मर रहे हैं और वो लोग सो रहे हैं। वहाँ पर जब बानसूर रोड का कट है वहाँ पर फ्लाईओवर बनाना एक बहुत बड़ी प्राथमिकता है जिसका काम प्रगति पर है। बहुत जल्द चुनाव के बाद उसके टेंडर होने वाले हैं। ऐसे ही पुतली कट पर भी फ्लाईओवर बनाना प्राथमिकता में है।
गोयल साहब, आपने सीवरेज लाइन के बारे में जिक्र किया कि मेरी प्राथमिकता रहेगी, लेकिन कांग्रेस के नेता कहते हैं कि वो हमने पास करवाई थी और भाजपा सरकार आने के बाद में उसका टेंडर रद्द करवा दिया गया।
ऐसा बिल्कुल नहीं है। दिसंबर 2013 में इस योजना के टेंडर हुए थे। राजस्थान के अंदर दिसंबर 2013 में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, उस वक्त कोटपूतली नगरपालिका कांग्रेस की थी और केंद्र के अंदर भी कांग्रेस की सरकार थी। स्वीकृति के बाद यहाँ की नगरपालिका को तुरंत सीवरेज का काम शुरू करना था और केंद्र सरकार को उसकी प्रथम किस्त जारी करनी थी। यहाँ की जो नगरपालिका थी उसने कोई काम शुरू नहीं किया। जब यहाँ के विधायक राजेंद्र जी यादव हैं, उन्होंने इसका विधानसभा में प्रश्न भी लगाया कि इस सीवरेज लाइन के प्रश्न के संबंध में जब उस विधानसभा से उत्तर मिला, उस पूरे उत्तर को उन्होंने छिपा लिया और जनता को बरगला दिया कि कांग्रेस ने इस सीवरेज को स्वीकृत कराया था और भाजपा ने आते ही उसको निरस्त कर दिया। ये कुटिल चाल कांग्रेस की थी, उसको स्वीकृत होने के बाद।
गोयल साहब, आपने कांग्रेस विधायक पर इतने निशाने साधे, तो आपको क्या लगता है कि आपका मुकाबला कोटपूतली के अंदर कांग्रेस से है या किसी अन्य निर्दलीय से?
तो मैं तो ये मानता हूँ कि हमेशा पार्टियों के बीच ही टकराव की स्थितियाँ रही हैं। पिछली बार भी यही स्थिति रही और मुकाबला तो भाजपा और कांग्रेस के बीच में ही है और निश्चित रूप से, लेकिन उसमें मुकाबला में कांग्रेस के प्रत्याशी कहीं भी नहीं है। उन्होंने जो पिछले पाँच साल के अंदर अपना काम जिस तरीके से कोटपुतली की जनता के प्रति समर्पण भाव से नहीं किया, वो अपने व्यवसाय में व्यस्त रहे और जनता त्रस्त रही। यह जनता अपने आप जवाब देगी आने वाली इस महासमर में।
गोयल साहब, आपके अलावा हंसराज पटेल भी टिकट के दावेदार थे और वो चुनाव मैदान के अंदर है, कहीं वो आपको नुकसान तो नहीं पहुंचाएंगे?
वो हमारे बड़े भाई हैं, भारतीय जनता पार्टी में ही वो अब वर्तमान में काम कर रहे हैं। इस चुनाव के अंदर नफ़ा नुकसान कुछ नहीं है, हम पूरा सब लोग सारे प्रत्याशी मिलकर के अपनी अपनी बात रख करके चुनाव लड़ेंगे। हमें नहीं लगता कि कोई आदमी नुकसान कितना पहुंचा रहा है, कितना फ़ायदा पहुंचा रहा है। मेरे लिए तो यह कोटपुतली मेरा परिवार है और मैं इसका सदस्य हूं और हम सब छत्तीस कौम को साथ लेकर के इस कोटपुतली के विकास की सोचें, इससे बड़ी बात कोई नहीं है।
धन्यवाद गोयल साहब। तो ये थे कोटपुतली से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार Mukesh Goyal. साफ कहना था कि मेरी प्राथमिकता रहेगी कोटपुतली को जिला बनाना, स्वास्थ्य सेवा में अच्छा सुधार करना और एक बात उन्होंने और कही कि बानसूर कट के ऊपर पुलिये का निर्माण करना उनकी प्रमुख प्राथमिकताएं रहेंगी। देखते रहें RAATH 24। नमस्कार।